बिहार की जनता ने इसको स्विकार किया है और देश की जनता ने जो भाजपा को सबक सखाया है जो विभाज़कारी नीती नफरत की राज़ीती जो यह किया करते थे उस पे जो है ताना शाही के खिलाफ लोगों ने वोट किया और इनको रोका है और देश की जनता ने संद्धान बचाने के लिए लोकताद को बचाने क लिए सब लोगों ने मद्दान किया और आप देखेगा वही मद्दान का असर जो दिखा कि भाजपा जो है मेजॉरिटी से बहुत दूर रहेगे अब भाजपा के पास खुद का बहुमत नहीं है अब भाजपा के लोग जो है डिपेंडेंट हो जुके हैं तो अब भिहार जो वो कम से कम बिहार को विशेश राज का दरज़ा देलाएं और जो हम लोगों ने 75% जो अरक्षन की सीवाएं बढ़ाई थी और जो शेडियू लाइन की बात है तो वो शेडियू लाइन में डाला जाए और साथी साथ पूरे देश भर में जाती जनगना वो कराएं यह हम ल और धान मंत्री मुसल्मान भाईयों के बारे में इतना जहर बोलते थे नफरत की बात करते थे आज देखे राम जी ने भी सबख सिखा दिया और देखे जनता दल को सबसे ज़्यादा वोटे मिली हैं बिहार में और वोटिंग परसेंट भी सबसे ज़्यादा हम लोगों का है सीट में भी मरोतरी हम लोगों की हुई है पिछले बार की मुकाबले और इस बार हम लोगों का जो अजेंडा था मुद्दे की बात थी रोजगार की बात थी विहार की जनता ने इसको सविकार किया है और देश की जनता ने जो भाजपा को सबख सिखाया है जो विखाज़कारी नीती नफरत की राज़ीती जो यह किया करते थे उस पे जो है ताना शाही के खिलाफ लोगों ने वोट किया और इनको रोका है और देश की जन्ता ने संद्धान बचाने के लिए लोकतत को बचाने के लिए सब लोगों ने मद्दान किया और आप देखेगा वही मद्दान का असर जो दिखा कि भाजपा जो है मेजोरिटी से बहुत दूर रहे गे अब भाजपा के पास खुद का बहुमत नहीं है अब भाजपा के लोग जो है डिपेंडेंट हो जुके हैं तो अब बिहार जो है किंग मेकर बनकर के उभर रहा है तो हम तो यहीं चाहेंगे कि भाई कि सरकार जो भी आए जो किंग मेकर है वो कम से कम बिहार को विशेश राज का दरज़ा दिलाए और जो हम लोगों ने 75% जो अरक्षिन की सिवाएं बढ़ाई थी और जो शेड्डी उल्लाइन की बात है तो वो शेड्डी उल्लाइन में डाला जाए और साथी साथ पूरे में मुख्य डिमांडे होंगी आयोद्या जी दिया भाई तो कहते थे जो नफरत की बात है और रान मंत्री मुशलमान भाईयों के बारे में इतना जहर बोलते थे नफरत की बात करते हैं आज देंके राम जी ने भी सबग सिखा दिया चाचा को लाएंगे साथ में करते हैं